हेलो एवरीवन, जब आंकड़ों का निरूपण करना होता है तो उनको प्रदर्शित करने के लिए कुछ विधियों का प्रयोग किया जाता है। और आंकड़ों के प्रदर्शन करने के लिए मुख्य रूप से जो है तीन विधि, pictograph हुआ, bar graph हुआ और पाई ग्राफ। तो इसमें pictograph जो होता है, जैसे आंकड़े बहुत बड़े ना होकर के अगर छोटे छोटे हैं तो उनको प्रदर्शित करने के लिए हम pictograph का प्रयोग करते हैं। और पिक्टो इसमें क्या करते हैं ना कि हम लोग एक चित्र या चिन्ह की सहायता से एक पैमाना मान लेते हैं। पैमाना मान करके आंकड़ों को प्रदर्शित किया जाता है। आंकड़ों को प्रदर्शित करते समय ये ध्यान देना चाहिए कि आसानी से देख करके उसको समझा जाए, ऐसे चित्रों का या प्रतीकों का हम लोग प्रयोग करें। तो इसको समझने के लिए हम लोग कुछ उदाहरण ले लें, फिर उसके बाद देखेंगे कि बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया। जैसे एक सप्ताह में आ, किसी दुकान पर विक्रय हुए कुछ सामान, जैसे मान लेते हैं बक्सों का, सोमवार को उसने कितने बक्से बेचा, मंगलवार को कितने बेचा, बुधवार को कितना बेचा, तो उसको हम लोग एक नोट कर लें, फिर उसके बाद देखते हैं कि उसको कैसे pictograph में उसको प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, एक उदाहरण ले लेते हैं। तो ये एक एग्जाम्पल हमने लिया, उदाहरण लिया कि ये इधर दिन है, इधर बक्सों की संख्या, यानी सोमवार को पंद्रह बक्से बेचे गए, मंगलवार को पैंतीस, बुधवार को पच्चीस, बृहस्पति को बीस, शुक्रवार को पंद्रह और शनिवार को पाँच, रविवार को मान लेते हैं दस बक्से बेचे गए। तो अब इन आंकड़ों को, ये जो आंकड़े हैं एक सप्ताह के बेचे गए बक्सों की संख्या को अगर कहीं pictograph द्वारा दर्शाना हो तो हम कैसे दर्शाएंगे, उसमें एक पैमाना मानते हैं। मान लेते हैं पैमाना हम इस तरह से बना दें, ऐसे, ये थोड़ा सा क्रिटिकल नहीं होना चाहिए, बराबर पांच बक्से, इसको पांच बक्से बराबर मान लेते हैं। तो देखिए सोमवार को कितने बक्से बेचे गए हैं, पंद्रह। पांच को एक फूल बनाया हमने तो पंद्रह को तीन फूल बनाना होगा, यानी कि ऐसे करके एक दो तीन, है ना। इससे ये ये देखिए ये कर रहा है पांच बक्से हैं तो यहाँ पे तीन है, तो इसका मतलब कि यहाँ पर सोमवार को पंद्रह बक्से बेचे गए। विक्रय बक्सों की संख्या कितनी है, पंद्रह है। मंगलवार को कितना है, पैंतीस। पैंतीस में पांच का भाग दे देंगे तो कितना आएगा, सात, यानी कि सात फूल बनेंगे। एक।
ठीक है? बुधवार को पच्चीस पच्चीस में इस पाँच का भाग दे देंगे पाँच बार तो यहाँ पर पाँच फूल बनेंगे। बृहस्पतिवार को बीस बीस में पाँच का भाग दे देंगे तो चार बार तो चार फूल बनेंगे। शुक्रवार को पंद्रह है तो पाँच का भाग दे देंगे तीन, यानी कि तीन फूल बनेगा यहाँ पर। ये हो गया। शनिवार को पाँच ही बक्से बेचे गए हैं तो पाँच बक्से को हमने एक फूल माना है तो यहाँ पर एक फूल बन जाएगा। रविवार को दस है तो पाँच से भाग देंगे दो बार, यानी कि दो फूल बनेगा। ठीक है? अब इसको कोई भी देख करके ये बता सकता है कि ये एक फूल बराबर पाँच बक्से हैं या तीन फूल हैं, यानी पंद्रह बक्से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, पैंतीस बक्से, पच्चीस बक्से, बीस, पंद्रह, पाँच, दस। आसानी से देख करके बताया जा सकता है। pictograph में एक बार में केवल एक ही प्रकार के आंकड़ों को प्रदर्शित किया जा सकता है। कई आंकड़ों को एक साथ इसमें प्रदर्शित नहीं किया। ये इसकी एक कमी है कि इसमें एक बार में सिर्फ़ एक ही प्रकार के आंकड़ों का प्रदर्शन होता है। तो उम्मीद है कि ये समझ में आ गया होगा। pictograph में सारे सवाल, सभी सवाल इसी तरह से प्रदर्शित, इसी तरह से किए जाते हैं। आसान है, सिर्फ़ पैमाना मानने का है कि पैमाना हम इस तरह से माने कि सारे आंकड़े उसके गुणक में आ जाए, यानी कि सभी आंकड़ों में जो हम माने हैं उसका भाग चला जाए। तो ठीक है, इसमें इतना ही।